नमस्कार दोस्तों, इडली हो या डोसा, चाहे चीला, ये चटनी आप किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच चना दाल और एक चम्मच उड़द दाल ली हूँ। इसको मैं पानी डाल के भिगो दे रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, लगभग बीस मिनट के लिए। इसके बाद इसे हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। अगर आपके पास बिना छिलके वाली उड़द दाल हो तो वो भी यूज कर सकते हैं। पैन में तेल डालेंगे लगभग एक चम्मच और चना दाल को डाल देते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसी के साथ हम डालेंगे इसमें उड़द दाल। अगर आपके पास बिना छिलके वाली उड़द दाल हो तो आप उसका यूज कर सकते हैं। और इसका हमें पानी सूखने तक भूनना है। जब ये पानी सूख जाए तो इसमें कुछ कलियाँ गार्लिक, सूखा नारियल या आप फ्रेश नारियल भी यूज कर सकते हैं, दो चम्मच मूंगफली और टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च या ग्रीन चिली। और इसे हमें हल्का सा भूनना है। गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पे लो रखना है और इसे बिल्कुल हल्का सा भूनना है, ज़्यादा हमें बिल्कुल नहीं भूनना है। ये देखिए भून चुके हैं तो अब गैस को हम बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने देते हैं। जब यह ठंडा हो जाए तो इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग काला नमक, सादा नमक और ये थोड़ा सा आम का अचार है। अगर आपके पास इमली का पल्प हो तो आप ये भी यूज कर सकते हैं और इसको ग्राइंड कर लीजिए। हम उसी पैन में एक चम्मच देसी घी डालेंगे, एक चम्मच के करीबन राई और इसको हमें पूरी तरह से चटक जाने देना है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे कुछ करी लीव्स, दो सूखी लाल मिर्च है जिसको मैं तोड़ के डाल रही हूँ। इसके बाद यह गरम घी हमें चटनी के ऊपर इस तरह से डाल देना है और यह हमारे चना दाल, उड़द, मूंगफली, नारियल की चटनी बनके रेडी है। इसे आप इडली, डोसा, रोटी या चीला के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.